विशुव्यापिक कोरोना महामारी के चलते जहां पूरे देश में लोगडाउन कर गया था उसी के चलते सारी अर्थिवयस्ताओं पर विराम लग गया था वहीं हम अब बस और ट्रेन की बात करें तो यह भी लोगडाउन से अचुते नहीं रहे लेकिन धीरे धीरे सारी अर्थिवयस्ताओं को केंद्रवराज्य सरकार द्वारा खोल दिया गया है बसों का परिवहन शुरू हो गया है देखा गया कि आमजंता की लाइफ लाइफ ला हो गये हैं लेकिन नीमज की रेलवे स्टेशन पर छोटी दूरी की ट्रेने अभी तक शुरू नहीं हुई है जिसके चलते आम रहागीरों को बसों में बढ़ाया हुआ डबल किराया देकर यानी जी वहां से यात्रा करना पढ़ रहा है जिससे गरीब मध्यम परिवारों प बड़ी देवी के तो चलो ठीके अभी प्रहनी चल रही है पर छोटी जगाओं पर जाने के लिए आदमे तो टू बीलर या पोर बीलर ते जाता है तो तो मेगा बढ़ता है बस का किराया भी पढ़ चुपा है तो तो आम पगली पर एकिते के बढ़ने चलने सुने तो तो फिल्जे पास थाद़ हो तो चले जाए गेंगे पर जो गरेब तषक जाएगा है उसके लिए फ्र जयने चलाना चाहिए म다ैखी जो पर शादा नहीं है तो ग्रेब तषक जाए तो उसके लिए कढ़ेंगा तर्गेलर तो लिए टट्रणी सब्कर सूए Barbary को जागकी तो गर आज कारीब 11 महिने हो गया हैं पर फिर भी हमारे याँ की जन प्रती निद्यों की उदासिंता के चलते हमें लोकल रूट की ट्रेन जैसे नीमत डेमो जो बिलवाडा से रतलाम चलती थी नीमत से इंदौर छोटे रूट की ट्रेने अभी तक हमारे जन प्रती निदी सांसर उपलब्द नहीं करा पाएं यह उनकी उदासींता का परिचायक है निश्चित रूप से ट्रेने छोटे रूट पे नहीं चलने से आम जन को काफी मुश्किलों का कटनायों का सामना करना पड़ रहा है एक तरफ लगातार सरकार पेट्रोलियम पदार्थों की कीमते निरंतर बड़ा रही है और आम जन अपनी साधन से अपने विकल से जो सफर करना चाहता है या मजबूरी में जाना चाह रहा है उसे वे काफ सब्सक्राइब करना निश्चित रूप से इंदोर का किराया पहले 64 रुपए हुआ करता था आज जो ट्रेन इंदोर के लिए एक मात्र ट्रेन जो उपलफ दे जो शाम को साड़ेशे बज़े करीब नीमत से चलती है उसमें रिजर्वेशन कराना जरूरी है और 125 का किराया भोकता से लिया जाता है साथ ही अगर वो कैंसल कराता है तो 60 रुपए उसके टिकट से कटे काटे जाते हैं लोका इसी नाम से उसी लोकल ट्रेन को एक्सप्रेस ट्रेन का नाम दे दिया और आम जनकी जेब को अधिक किराय लेकर काटा जा रहा है यह सरकार एवं जन प्रति से निद्यों की नाकामी नाकामयाबी का एक उधारण है वड़ता है बजबारा बढ़ता है और इन दोनों ट्रांस्पोटेशन बढ़ने की वज़े से हज्द्यान की खिमते भी बढ़ती है इनका सीधा सीधा संबन सभी वस्तों पे होता है वह महंगाई बहुत ज्यादा ब जो कम दूरी की ट्रेने हैं उनको चालू कर दिया है और उनके फेरे कम है और जो कम दूरी की ट्रेने हैं उनको भी एक्सप्रेश के नाम पर उनका किराया बढ़ा दिया जबकि ट्रेने वही है डबे वही है समय भी लगता है परन्तु एक्सप्रेश के नाम पर उनका किराय नीमत से आसिप अली की रिपोर्ट